दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Quant Token के बारे में। दोस्तों ये QNT token जो है इसने invester के पैसे को 60 डेज में 60 डेज में आठ गुना किया है, आठ गुना आठ गुना किया है। देख लेते हैं हम एक बार डिटेल में। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। सबसे पहले क्लिक करने से मैं आपको बता दूं कि आज ये 21% अभी बढ़ चुका है। अगर हम इसका अभी लेटेस्ट प्राइस देखें तो 8000 इसका अभी लेटेस्ट प्राइस चल रहा है आईएनआर में। तो हम इसका एक बार चार्ट ओपन कर लेते हैं। चार्ट ओपन दोस्तों हमने कर चुके हैं। यहाँ हमने वीकली चार्ट यहाँ लगाया है, मतलब जो एक कैंडल है वो वन वीक की कैंडल है, वन वीक, ठीक है। तो अगर हम इसका हाई और लो देखें तो आप यहाँ अगर एक लाइन ड्रॉ करें और यहाँ हाई लगाएं, या हम आज का ही प्राइस लेते हैं तो आज के प्राइस के हिसाब से इसका लो और हाई, तो ये जो लाइन अगर हम यहाँ ड्रॉ करते हैं तो ये 1000 आता है दोस्तों और यहाँ 8000 है। तो बेसिकली हम सीधा सीधा अगर मल्टीप्लाई करें तो 1000 से सीधा ये आठ थाउ-, एट थाउजेंड यहाँ हो चुका है, मतलब आठ गुना पैसा यहाँ हो चुका है, एट एक्स हो चुका है। अगर आपने यहाँ पर वन लाख रुपीज़ लगाए होते तो अब आपके एट लाख रुपीज़ हो गए होते, ठीक है। इसे हम डिटेल में देख लेते हैं। अगर हम इसका डे चार्ट पर करते हैं तो डे चार्ट पे आपको पूरा कंफर्म यहाँ दिख जाएगा। देखिए दोस्तों अभी जो अभी इसका लेटेस्ट प्राइस है एट थाउजेंड रुपीज़ ही है। तो हम इसे थोड़ा बैक जाते हैं, आप यहाँ देख पाएंगे कि क्या लेटेस्ट प्राइस था, ठीक है। यहाँ हम आ चुके हैं, आप यहाँ देखेंगे ये देखिए एक वन थाउजेंड का यहाँ अगर हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो वन थाउजेंड ये आया था, वन थाउजेंड से नीचे भी गया था। और दोस्तों अगर बात करें कि ये विक लगा के रिटर्न हो गया था, तो अगर हमने या किसी ने यहाँ भी लिया होता दो हज़ार के आसपास तो भी पैसे चार गुना आपका हो गया होता, वो भी मात्र सिक्सटी डेज़ में। सिक्सटी डेज़ से कम ही होगा, कैलकुलेट करेंगे तो थोड़ा कम ही आ गया, फिफ्टी सिक्स डेज़ के आसपास यहाँ आ रहा है, ठीक है। तो इतने दिनों में पैसा invester का यहाँ पर हो चुका है एट गुना। तो ये था Quant Token. और दोस्तों बात करें ट्वेंटी ई एम ए की, तो ट्वेंटी ई एम ए से ये फ़िलहाल अभी ऊपर ही चल रहा है, twenty E M A exponential moving average. तो आप यहाँ देखेंगे ये ट्वेंटी ई एम ए है। मैं इसे डे चार्ट पर करता हूँ, थोड़ा क्लियर नज़र आएगा। डे चार्ट पर मैंने किया तो आप यहाँ देखेंगे ये ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर ही फिलहाल चल रहा है। अभी जस्ट नीचे आया था, फिलहाल ये उसके ऊपर ही कर रहा है ट्रेड। तो अगर हम थोड़ा बैक करें तो आप यहाँ देखेंगे कि बहुत दिनों से ये थोड़ा ये इसी से लग के चल रहा था, बट अभी थोड़ा ये दूर से चल रहा है। It means अगर ये ट्वेंटी एस एम ए के ऊपर है तो I hope इसमें और भी तेज़ी की संभावना हो सकती है। दोस्तों ये कोई बाइंग और सेलिंग की एडवाइस नहीं है, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेके इसमें ट्रेड कर सकते हैं। बस मैं आपको बता रहा हूँ कि कितने दिनों में कितना पैसा यहाँ इसने invester का एट गुना किया है।
दोस्तों अगर आरएसआई की बात करें तो आरएसआई के हिसाब से ये ओवरसोल्ड जोन से अभी ऊपर आया है और ये ओवरबोर्ड जोन की तरफ चल रहा है, मतलब बाइंग जोन की तरफ चल रहा है। अभी ओवरबोर्ड जोन तो ये 70 जब क्रॉस करेगा उसके बाद ओवरबोर्ड जोन आएगा वीकली चार्ट पर, ठीक है। और हम इसका स्मॉल चार्ट कर लेते हैं। स्मॉल चार्ट पे भी हम इसका आरएसआई देखते हैं तो हम वन डे पे देखें तो वन डे पे देखें तो ये ओवरबोर्ड से जस्ट ये नीचे आया, अब ये बाइंग जोन में ही चल रहा है फिलहाल। और हम इसका और भी देख लेते हैं, अगर हम वन आवर पे देखते हैं तो वन आवर पे फिलहाल ये फ्लैट चल रहा है, अभी ये बाइंग जोन में ही चल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था, आगे मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आज के लिए धन्यवाद।